प्ले हाउस हाइड एन सीक निमापूर नाम के गाव में करन नाम का एक व्यक्ति रहता था उसकी पतनी और दो बच्चे थे करन एक प्लास्चिक फैक्टरी में छोटी सी नौकरी करता था और पतनी बच्चों को पालता था करन के बच्चे सोनू मोनू बहुत थोश्यार बच्चे थे हमेशा क्लास में फ्रस्ट आते थे करन अपने फैक्टरी में रिजेक्ट हुए प्लास्टिक समान को लाकर सोनू मोनू को देता था फिर सोनू मोनू उनसे अलग-अलग प्रकार के खिलोने बनाते थे सोनु मोनु के क्लास में चिंटु पिंटु नामके दो भाई भी रहते थे वे दोनों अमीर घर के बच्चे थे वे कुछ भी मांगते तो उनके पिताजी बिना मना करे लाकर दे देते थे एक बार चिंटु पिंटु उनके पिताजी से पापा पापा हमें एक मिनी कार चाहिए हम उसी में स्कूल जाएंगे युम बोले चिंटू पिंटू के पिता जी उन दोनों के लिए विदेश से मिनी एलेक्ट्रिक कार मंगा दिये चिंटू पिंटू उस कार में ही स्कूल जाते थे एक बार सोनू मोनू चलते वे स्कूल जा रहे थे तब चिंटू पिंटू उन दोनों के पास कार रोकर उनसे क्यों ले सोनू मोनू तुमारे पिता जी तुमारे ले कार खरीट कर नहीं जिये मेरे पिता जी देखो हम बस यूं कार पूछे और तुरंध हाजर जल्दी चलो जल्दी चलो पहले स्कूल के लिए देरी हो रही है यूं कहा सोनू मोनू को गुसा आया लेकिन उनोंने कुछ नहीं कहा उस दिन स्कूल में टीचर सबको रिपोर्ट कार देते वे इस बार भी हमारे क्लास में फर्स्ट दो लोग आये हैं वे और कोई नहीं सोनू मोनू है यूं बोली तब क्लास में सारे बच्चे सोनू मोनू के लिए तालिया बजाए वो देखर चिंटू पिंटू को बहुत गुसा आया डीयर स्टूडेंस आप लोगों को पता है ना हमारे एक्जाम्स हो गये अब आप लोगों को गर्मियों की छुट्टी जी जाएगी इस बार इन छुट्टियों में आपको अच्छा सा प्रोजेक्ट वर्क मिलेगा वो अच्छे से करने वाले लोगों को अच्छा सा बहुमान भी मिलेगा यूम बोली फिर अगले दिन से उनकी छुटिया शुरू होई सोनु मोनु उनके पिताजी के लाईफ प्लास्टिक समान से एक घर बनाए तब सोनु मोनु के Classmates में आए उनमें से एक लड़की सोनु मोनु आप लोग बहुत तेलनिटेड हो प्लास्टिक समान से इतना अच्छा घर बना रहे हो इस बार गर्मियों के छुटियों में हम सब इस प्लास्टिक प्ले हाउस में खेलते हैं न यूम बोली तब भी वहां चिंटू-पिंटू आए वे बाकी के बच्चे और सोनू-मोनो को खेलता देखे अगले दिन चिंटू-पिंटू उनके पिताजी को कहकर एक टेंट मंगवाए तब भी बच्चे उनके साथ खेलने नहीं आ रहे थे एक दिन चिंटू-पिंटू से दे पिंटू हम इतना अच्छा घर मंगाए लेकिन फिर भी हमारे दोस्तों को उन सोनू-मोनो वालों के घर परी जाकर खेलना पसंद आया है हमें कुछ तो करना होगा यूं कहा पिंटू आगर हमें काम कर ले तो उनका प्लास्टिक घर का नाश कर दे तो हम आज उनके घर जाकर उनका प्लास्टिक हाउस खराब कर देते हैं यूं कहा इस तरह वे दोनों उस रात सोनू-मोनो के घर जाकर उनका प्ले हाउस नाश कर दिये सुबा सोनू-मोनो वो देखकर दुखी हुए सोनू-मोनो से रे ये सब कोई जान मुझकर क्योंगे लगता है मुनू हाँ रे कोई जान मुझकर हमारी घर कर नाश किये मुझे उन चिंटू-पिंटू पर ही शक हो रहा है अब हमारे दोस्तों के साथ कैसे खेल सकते हैं बताओ सुनू इक काम करते हैं हम यही घर को एक पेड़ की उपर बनाते हैं तब उससे कोई गिरा नहीं पाएगा यूं कहा मुनू मानकर दोनों मिलकर पेड़ पर घर बनाए बाकी बचे उस पेड़ पर छड़कर उपर जाकर खेलने लगे तब चिंटू-पिंटू को और गुसा आया पिंटू, यह क्या चिंटू, हम उनके घर को नाश किए फिर भी वे घर बना कर खेल रहें यूं कहा चिंटू, उनके साथ एक चैलेंज को रेक्या हाइडेंग सीख चालेंज, हम वैसे भी अच्छे से खेल ज़ें ना यू कहा पिंटू ठीक है कहकर दोनों जाकर सोनू मोनू और बाकी के बच्चों को बुलाकर फ्रेंड्स हम हाइड एंसी गेम खिलें इसमें आखिरता पकड में नहीं आने वाला जीत जाता है यू कहा सोनू मोनू और दूसरे बच्चे मान गए चिंटू पिंटू आंखों पर पट्टी बांद कर गिनने लगे बाकी बच्चे उस प्ले हाउस में छिप गए चिंटू पिंटू जल्दी जल्दी सारे बच्चों को पकड लिए आखिरकार सोनू भी पकड़ा गया सब बच्चे उस प्ले हाउस में जमा हुए पिंटू एक टेबल के उपर बैठ कर थकावड के साथ अम्मा सब मिल गए, वो मोनो का है, कई गुम तो नहीं गया, मुझे घबराट हो रही है यूंकाहा सोनो पता नहीं रहे, अभी और दस सेकेंड में नहीं मिला, तो वही जित जाएगा यूंकाहा, सारे बच्चे गिंती शुरू किये बस पिंटू जिस टेबल पर बैठा था, वो धीरे से हिलने लगी पिंटू उपर उठा देखा तो वो मोनो निकला उस टेबल जैसे कॉस्ट्यूम को पहन कर वहीं बैठा हुआ था सारे बच्चे तालिया बजाए बच्चों से हमें माफ कर जीजे फ्रेंज सच में आथ समझ गए साथ मिलकर रहते हैं तो खुशी होती है आप लोगों के साथ मिलकर खेलने के बाद हमें पता चला कि दोस्ती के बीच अमीरी और गरीबे से कुछ नहीं होता है अगर कुछ देर और मोनू नहीं मिलता तो हमें भी परिशानी होती सोनू मोनू तुम लोग सच में बहुत टैलेंटेड हो यूं कहा तब से वे सारे बच्चे मिल दोई कर खेलने लगें कुछ